असलाम अलेकुम जी कैसे हैं आप लोग आज हम देशी मुर्गी बनाएंगे इसके कुछ टिप्स और ट्रिक्स में आपके साथ शेक करोंगी आपको मेरे साथ ये पूरी वीडियो देखनी पड़ेगी ताकि आपको इसकी सही तरह से समझा सके तो सबसे पहले हम पिटी की उसे आप़े तो इसके साथ ही हमने अपना मसाला आप करना है जो यह सपेशल मसाला होता है. दस से बारा अदर्द हमने काली मीच ले ली साबूत और सुखा दनिया ले लिया साबूत एक चमच जीरा ले लिया एक चमच एक मोटी लाची थी और दो छोटी लाची सबस लाची जोती है न वह वली इसको हमने अच्छे से पीस लेना है यह मसाला हम फ्रेश ही बनाएंगे जब यह पीस जाए तो इसमें हम छे से साथ जो है वो लेसन के जवे डालेंगे थोड़ी सी अद्रग और एक हर इमीच तो इनको हम अच्छे से पीस लेंगे पीसने के बाद जब हमारा जो प्याज है लाइक प्राउन कलर का हो जाए तो हम इसमें अपना यह मसाला शामल कर देंगे और यकीन करें यह मसाला शामल करने से इसमें इतनी अच्छी हुश्वू आएगी ना जो फ्रेश मसाला पीस के हम डालते हैं उसकी बहुत अच्छी हुश्वू आती है जरूर ट्राइ कीजेगा इस ट्रिप को अच्छे से हम जब इसको भून लेंगे इस्टेज प दालेंगे देसी मुर्गी जो है वो थोड़ी देर से गलती है इतनी जल्दी नहीं गलती तो इसको तकरीबन एक से देर गंटा चाहिए होता हलकी आच पर हम इसको गलाएंगे यहां पर हम इसको अच्छे से भून लेंगे ताकि अगर जब यह गल जाए ना तो यह स्कीन इ हमने काली मिच भी शामल की थी और हर मिच भी शामल करी थी और इसका जा साया टेंडाओं पर इसको अच्छे से हम जब इसको मसालह भून लेंगे एक किलो पानी डालकि इसको हम हलकी आच पर तकरीबन एक से धैक हैड़ गंटे के लिए पकाएंगे इसको हमने हलके इस आंच पर एक सो देर गुंटे के लिए रख देना है ताकि यह अच्छे से जो मिसाले हैं यह भी इसमें मिक्स हो जाएं और यह जो हमारा चिकन है यह भी गल जाएं तो यहां पर हमारा पानी तो हुश्क हो गया था तो हमने और चिकन भी हमारा बड़ा अच्छे से गल गया था तो हम यह जो मसाला है इसको अच्छी सा तरह से एक दफा फिर से भून लेंगे ताकि यह जो प्यार से यह तक्रीबन सारी बहुत अच्छे से इसमें मिक्स हो गया है चार से पांच मिट भूनने के बाद हम इसमें कसूरी मेथी डालेंगे थोड़ी सी और दो से तीन हरी मीचे डालके हम इसको थोड़ा सा पानी और शामिल करके इसको तक्रीबन आधा गिंटी के लिए और दम दे देंगे दो से तीन हरी मीचे डालके हम इसमें थोड़ा सा पानी शामिल करेंगे और इसको दम दे देंगे तक्रीबन आदे गंटे के लिए हम इसको और पकाएंगे मज़ीद ताकि इसकी अच्छी से यहनी और इसका सारा जो फ्लेवर है ना वो इसकी मसाले में आज़े शोर्बे में आज़े यह बहुत मज़ेकी बनती है जरूर ट्राय कीजिएगा और सर्दियों में तो यह सब को खानी चाहिए यह बहुत अच्छे से भी गालगी थी होई देखें बिल्कुल भी यह मिक्स नहीं हुई मसाले में इतना ज़दा पकाने के बाद भी अभी हम इसको आदे एक आदा गंटे के लिए एक आदे गंटे के लिए हम तक्रीबने इसको ना राख देंगे हलकी आँच पर बस हम इसको अब राख देंगे यहां पर जी हमारी देशी मिर्गी जो है ना वो बिल्कुल बन के त्यार हो गी है तो हम इसको आपको दिखाते हैं डिश आउट करके बहुत मज़े की यह बनी थी ज़ूर आप लोग भी ट्राइ कीजेगा मेरी इस रेसिपी को अगर आप लोगों को मेरी रेसिपी पसान दाती है तो प्लीज लाइक शेयर ज़ूर किया करें सब्सक्राइब भी किया करें मेरी चैनल को और दुआओं में याद रखिए अल्ला हाफिज प्ला हाफिए अल्ला हाफिए अल्ला है की बाद किया वाद करें से अंद के अल्ला है